हे दोस्तों, आज हम motor insurance के बारे में विस्तार से जानेंगे। motor insurance कितने प्रकार के होते हैं, इनमें फ़र्क क्या होता है और कौन-कौन से टर्म यूज़ किए जाते हैं motor insurance इंडस्ट्री में, और आपके गाड़ी का इंश्योरेंस प्रीमियम किन-किन बातों पर निर्भर करता है। तो इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको motor insurance संबंधित सारी जानकारी मिल सके। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको बिजनेस रिलेटेड अपडेट्स मिल सके। मुख्यतः देखा जाए तो motor insurance दो प्रकार के होते हैं, पहला कॉम्प्रिहेंसिव और दूसरा third party insurance. पहले बात करते हैं third party insurance की। इसमें यदि आपने अपनी गाड़ी का third party insurance करा रखा है और यदि आपकी गाड़ी से किसी दूसरे व्यक्ति या उसके संपत्ति को कोई नुकसान पहुंचता है तो उस व्यक्ति को हर्जाना आपकी इंश्योरेंस कंपनी देती है। मान लीजिए आपकी गाड़ी से किसी दूसरे व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाता है और वह अपने इलाज के खर्च के लिए आपके ऊपर केस कर देता है कोर्ट में। इस केस में आपकी इंश्योरेंस कंपनी उस व्यक्ति द्वारा किए गए हर्जाने की रकम को आपकी इंश्योरेंस कंपनी भुगतान करेगी, क्योंकि आपने third party insurance ले रखा है। लेकिन यदि किसी दुर्घटना में आपकी गाड़ी को कोई नुकसान पहुंचता है या फिर आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है तो इंश्योरेंस कंपनी आपको कोई पैसा नहीं देती है। इस कारण third party insurance काफ़ी सस्ता होता है। यह आपकी गाड़ी के क्यूबिक कैपेसिटी पे निर्भर करता है कि आपका गाड़ी का प्रीमियम कितना होगा, और इसका प्रीमियम सभी राज्यों के लिए एक समान होता है, चाहे आप महाराष्ट्र से हो, दिल्ली से हो, बिहार से हो, गुजरात से हो। इतना ही नहीं, आप किसी भी कंपनी से third party insurance करवाते हो तो उसका प्रीमियम एक ही होगा, वो चाहे icici lombard हो, रिलायंस हो, एचडीएफसी हो या फिर डिजिट इंश्योरेंस हो। As per motor insurance act आपके पास ड्राइविंग करते समय कम से कम third party insurance होना ही चाहिए, नहीं तो आपको दो हज़ार रुपये का जुर्माना लग सकता है। यदि आप भी अपनी गाड़ी का insurance online लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करें और अपनी गाड़ी की बेसिक डिटेल डालें। यहाँ आपको अलग-अलग कंपनियों के पॉलिसी कंपेयर करके दिखाए जाएंगे और आप अपनी सुविधा अनुसार कोई भी पॉलिसी खरीद सकते हैं घर बैठे अपने वाहन को सुरक्षित करने के लिए।
अब बात करते हैं comprehensive insurance की। इस इंश्योरेंस में यदि आपकी गाड़ी चोरी हो जाती है या आपकी गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाता है तो इंश्योरेंस कंपनी आपको बीमा प्रदान करती है। आपकी गाड़ी को रिपेयर करने में लगा खर्च आपको बीमा कंपनी देती है। चोरी हो जाने के केस में गाड़ी का आईडीवी यानी कि इंश्योर्ड डिक्लेयर्ड वैल्यू, यानी कि आपकी गाड़ी का जो वर्तमान मूल्य है वो आपको इंश्योरेंस कंपनी पे करती है। इसके अलावा third party insurance की सभी सुविधाएँ भी आपको इसमें मिलती है। यही दो मुख्य प्रकार का इंश्योरेंस होता है, कॉम्प्रिहेंसिव और third party insurance. लेकिन आपने ऑन डैमेज या स्टैंड अलोन के बारे में सुना होगा। असल में कॉम्प्रिहेंसिव में on damage plus third party insurance cover होता है। ऑन डैमेज इंश्योरेंस का मतलब हो गया आपकी गाड़ी के चोरी हो जाने पर या एक्सीडेंट हो जाने पर आपको मिलने वाला क्लेम का इंश्योरेंस। आइए समझते हैं आपको ऑन डैमेज इंश्योरेंस की ज़रूरत कब पड़ती है। जब भी आप नई गाड़ी खरीदते हैं तो आपको लंबे समय के लिए third party insurance मिलता है। जैसे कि टू व्हीलर में आपको एक साल का कॉम्प्रिहेंसिव और पाँच साल का third party insurance मिलता है। वहीं फोर व्हीलर के केस में आपको एक साल का कॉम्प्रिहेंसिव और तीन साल का third party insurance मिलता है। मान लीजिए आपने नई कार खरीदी है पाँच जनवरी 2022 को, तो आपका comprehensive insurance चार जनवरी 2023 को समाप्त होगा। वहीं third party insurance चार जनवरी 2025 को समाप्त होगा। जब आप अगले साल इंश्योरेंस रिन्यू कराने जाएंगे तो आपको केवल ऑन डैमेज इंश्योरेंस की ही ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि आपका जो थर्ड पार्टी का इंश्योरेंस तीन सालों का दिया गया है वो अभी तक वैध ही है। अब बात करते हैं add ons की। ये एडिशनल फैसिलिटीज होती हैं जो आप अपने इंश्योरेंस कवरेज में ऐड कर सकते हैं। कुछ प्रमुख add ons इस प्रकार हैं। zero depreciation, इसमें आपको एक्सीडेंटल केस में गाड़ी के रिपेयर होने पर पूरा खर्च मिलता है। जनरली क्लेम किए गए अमाउंट का कुछ परसेंट कंपनी पे करती है और कुछ परसेंट ग्राहक को पे करना होता है comprehensive insurance में। वहीं यदि आपने zero depreciation एड ऑन ले रखा है तो कंपनी आपको 100 प्रतिशत क्लेम अमाउंट पे करेगी।
personal accident cover, इसमें गाड़ी के मालिक सह चालक की यदि मृत्यु हो जाती है एक्सीडेंट में तो उसके परिवार वालों को पंद्रह लाख रुपए तक का बीमा राशि प्रदान करती है insurance company. Road side assistant, इसमें यदि आपकी गाड़ी किसी दूर दराज इलाके में ख़राब हो जाती है तो आप अपनी इंश्योरेंस कंपनी में फ़ोन करके ये सुविधा ले सकते हैं, जिसमें आपको ऑन साइट असिस्टेंट मिलता है। यदि आपकी गाड़ी को टो करके गैरेज में ले जाना हो तो ये खर्च भी इंश्योरेंस कंपनी ही उठाएगी। इंजन प्रोटेक्शन, यदि आप किसी ऐसे इलाके में रहते हैं जहाँ ज़्यादा बारिश होती है और बाढ़ का खतरा बना रहता है तो आपके लिए ये एड ऑन फ़ायदेमंद होगा। इसमें आपके गाड़ी का इंजन यदि बारिश के कारण या बाढ़ के कारण ख़राब हो जाता है तो उसका भुगतान इंश्योरेंस कंपनी करती है। कंज्यूमेबल्स, इसमें आपको गाड़ी के रिपेयर किए जाने के दौरान इस्तेमाल किए जाने वाले nut bolt, screw, grease, lubricant, engine oil, distil water का कवरेज मिलता है। रिटर्न टू इनवॉइस, जैसे जैसे आपकी गाड़ी पुरानी होती जाती है इसकी मार्केट वैल्यू घटती जाती है, लेकिन इस एड ऑन में आप अपनी गाड़ी चोरी हो जाने के केस में आपके इनवॉइस में जो भी रकम दर्ज है, यानी कि आपने जितने में गाड़ी खरीदी है उसका पूरा पैसा आपको इंश्योरेंस कंपनी देती है। आप अपनी सुविधा अनुसार अपनी motor insurance पॉलिसी को कस्टमाइज कर सकते हैं। आप अप, इसमें जितना ज़्यादा एड ऑन और फीचर इसमें ऐड करेंगे आपका इंश्योरेंस प्रीमियम उतना ज़्यादा बढ़ता जाएगा। अब बात करते हैं डिस्काउंट की। motor insurance में एनसीबी यानी कि नो क्लेम बोनस का अहम रोल है। यदि आपने पिछली पॉलिसी में कोई क्लेम नहीं लिया है तो अगले इंश्योरेंस रिन्यूअल में कुछ डिस्काउंट मिलता है, जो कि इस प्रकार है। उदाहरण के तौर पे यदि आपने पिछले दो सालों में कोई क्लेम नहीं लिया है तो तीसरे साल इंश्योरेंस प्रीमियम में आपको 35 परसेंट का नो क्लेम बोनस मिलता है, जिससे कि आपका प्रीमियम थोड़ा सस्ता हो जाएगा। यदि आपने लगातार पाँच सालों तक कोई भी क्लेम नहीं लिया है तो आपको 50 परसेंट का नो क्लेम बोनस मिलता है छठे साल और आपका इंश्योरेंस प्रीमियम काफ़ी सस्ता हो जाता है। और यदि आपने किसी भी वर्ष आपने कोई insurance claim किया है तो आपका एनसीबी अगले वर्ष घट के फिर से ज़ीरो हो जाता है और आपका इंश्योरेंस प्रीमियम महंगा हो जाएगा। तो आपको ये जानकारी कैसी लगी कमेंट करें और वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।